हेलो किड्स, तो आज हम ये सीखेंगे कि हम Google Classroom पर अपना काम किस तरीके से अटैच करते हैं, जैसे कि कोई वीडियो, चाहे या फ़ोटो हो या फिर आपका PDF या कुछ और, आपको किस तरीके से आपको अटैच करना है Google Classroom पे। सबसे पहले आप Google Classroom को खोलेंगे। आप आफ्टर ओपनिंग Google Classroom आप उस जगह पर जाएंगे जहां पर आपके टीचर ने आपको वो काम असाइन किया है। मैं यहाँ पर सबसे ऊपर वाली अपनी क्लास ओपन कर रहा हूँ जहाँ पर मैं एज स्टूडेंट हूँ, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कई सारे काम मुझे यहाँ पर असाइंड हैं। तो मैं यहाँ पर नवीन शब्द जो लिखा हुआ है वहाँ पर इसको ओपन करूँगा और यहाँ पर मुझे टीचर ने असाइन करने के लिए कहा गया है। यहाँ पर मैं आपको वीडियो अपलोड करके आज दिखा रहा हूँ। नीचे आपके पास ऐड वर्क का ऑप्शन है। आप जैसे ही ऐड वर्क को क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर कुछ ऑप्शंस और दिखाई देंगे। इसमें क्लियरली आपको दिख रहे हैं कुछ ऑप्शन जिसमें drive, camera, scanner, upload, link और क्रिएट का ऑप्शन है। हम इसमें से अपलोड वाले पर जाएंगे क्योंकि हम अपने, अ, अपने चीज़ को अपलोड करना चाह रहे हैं अपने फ़ोन में से। जैसे ही मैं अपलोड पर क्लिक करूँगा ये मुझे मेरे फ़ोन के स्टोरेज में ले जाएगा। यहाँ पर अब आपको देखना है कि आपने वो चीज़ कहाँ रखी हुई है। लाइक यहाँ पर अगर मैं डाउनलोड देख रहा हूँ तो यहाँ तो रैंडमली बहुत कुछ है। सबसे ऊपर आपको थ्री लाइंस दिखाई दे रहे होंगे, आप उस पर क्लिक करेंगे लेफ़्ट साइड पे तो आपको आपके फ़ोन से रिलेटेड काफ़ी सारे फोल्डर्स मिलेंगे। अब इसमें से अगर आपके पास फ़ोटोज़ फ़ोटो में है या गैलरी में है तो आप वहाँ से इसको भेजना चाहते हैं तो वहाँ से भेजेंगे। जैसे कि अभी मैं Videos भेजना चाह रहा हूँ तो मैं Videos के डायरेक्ट फोल्डर पे क्लिक करूँगा और जैसे ही मैं Videos के फोल्डर पे क्लिक करूँगा मुझे मेरे फ़ोन की काफ़ी सारी Videos दिखाई देने लग जाएगी। अब आपको कोई भी वीडियो यहाँ पर शेयर करनी है आप उसको क्लिक कर दीजिए। जैसे कि मैं यहाँ पर ये वाली एक वीडियो अपने स्टूडेंट की ही एक वीडियो को सेलेक्ट कर रहा हूँ। जैसे ही मैं इसको सेलेक्ट करूँगा तो ये अब यहाँ पर ये घूमने लग जाएगा। बेसिकली ये प्रोसेसिंग टाइम है, ये अपना टाइम लेता है अपलोड होने में। Now you can clearly see कि यहाँ पर ये चीज़ अपलोड हो गई है। That means ये अब अपलोड हो गई है और अब ये टीचर के पास भेजने के लिए पूरी तरीके से रेडी है। अगर आपकी वीडियो का साइज़ थोड़ा ज़्यादा बड़ा है तो हो सकता है ज़्यादा टाइम ले, और अगर बहुत ज़्यादा टाइम ले रहा है या फिर आपको वो अलाउ ही नहीं कर रहा है कि आपकी वीडियो अपलोड होगी तो हो सकता है आपकी वीडियो का साइज़ ज़्यादा बड़ा हो। उसके लिए आपको गूगल प्ले स्टोर पे कोई ऐप से अपनी वीडियो को रिसाइज़ करना होगा, उसको छोटा करना होगा, या फिर आप ऑनलाइन जाके भी उसको कर सकते हैं और उसके बाद अपलोड करनी होगी।
अदरवाइज़ अगर आपका नेटवर्क स्ट्रॉन्ग है तब आपको इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वो ऑटोमेटिकली आपकी वीडियो या फिर कोई भी PDF या इमेज ईजिली ले लेगा और अपलोड यहाँ पर हो जाएगा। आफ्टर अपलोडिंग दिस अब आपको यहाँ पर सबसे लास्ट में क्या करना है, टर्न इन दबाना है जो सबसे नीचे लिखा हुआ है। अगर आपको नहीं दबाएंगे तो ये आपके टीचर के पास पहुँचेगा नहीं, या आपके पास ही रह जाएगा। उसको आप दबाएंगे जैसे ही ये परमिशन मांगेगा और टर्न इन आप कर देंगे और ये आपके टीचर के पास पहुंच गया। नीचे आप फ्लैश हुआ देख भी सकते थे, लिखा था वर्क सबमिटेड। दैट मीन्स अब आपकी ये चीज़ आपके टीचर के पास पहुंच गई है। Thank you and have a nice day.